नमस्कार दोस्तों, आज टॉपिक लेकर के आया हूँ अजवाइन पत्ता प्लांट के बारे में। ये एक प्लांट होता है, बहुत ही अच्छा हर्ब होता है अजवाइन पत्ता प्लांट। तो इसी के बारे में आज मैं वीडियो लेके आया हूं। तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ideas with RPS के एक नए एपिसोड में। यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमें इंस्टा पर फॉलो कीजिएगा नई नई अपडेट्स के लिए। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो सामने आपको प्लांट दिख रहा है इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत है। इसकी सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक आपको अपडेट देता हूं। जो मैंने स्नेक प्लांट लगाया था ना, उसका जो है ग्रोथ स्टार्ट हुई है, पप्स आ रहे हैं। देखिए ये देखिए सामने आपको दिख रहा है, ये एक लीफ जो है, ये देखिए मुझे लगता है शायद नीचे लगी नहीं थी ठीक से, तो ये एक रॉट हो गई है। उसके अलावा सारी लीव्स आज तक हरी हैं। आप पुराना वीडियो जाके देख सकते हैं। और देखिए इसमें से छोटे छोटे पप्स भी निकलने लगे हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए ये पप निकल रहे हैं। अब इससे जो है नए नए प्लांट्स रेडी हो गए हैं। तो मैंने पुरानी वीडियो डाली थी, तो शायद जो है आप लोगों ने देखी भी होगी। यदि नहीं देखी है तो जा कर के आप देख लीजिएगा, मैंने कैसे कटिंग के द्वारा केवल लीफ पत्तियों के द्वारा जो है इसको लगाया था। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है। मैंने दो अलग अलग वैरायटीज़ को इसमें लगाया है। तो चलिए अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे और बात करते हैं अजवाइन लीफ प्लांट की। अजवाइन लीफ प्लांट का इसका मेडिसिनल वैल्यू बताते हैं। ये जो है कूलेंट की तरह काम करता है, ठीक है। पेट की जो गैस की समस्या होती है, कफ की समस्या होती है, कोल्ड की समस्या होती है, इसमें जो है आराम दिलाता है और कफ और वात के में भी आराम दिलाता है। पत्ता अजवाइन की बात करूं कि ये जो एक छोटा और घना पौधा है, ठीक है, ये ईयरली प्लांट होता है। और आपको बताऊं बहुत ही खुशबूदार पौधा है। इसकी पत्तियों में जो है खुशबू होती है और आप देख सकते हैं इसकी पत्तियां जो हैं हल्की हल्की रोएदार होती हैं। और आप इसको केवल कटिंग के द्वारा उगा सकते हैं। आपको क्या करना है, केवल ऐसे जो है इस टिप को कट करना है और मिट्टी में लगा देना है। केवल हफ्ते 10 दिन में ही जो है इसकी ग्रोथ शुरू हो जाती है। आपको कोई इसमें स्पेशल केयर नहीं करनी है, केवल जो है अपनी मीडिया को मॉइस्ट रखना है, ठीक है। केवल ऐसे कटिंग कीजिए और कटिंग करके आप उसको लगा दीजिए। और इसको जो है शेडी प्लेस पसंद आता है, जहाँ लाइट अच्छी तरह से आती हो और शेड हो। तेज़ धूप में थोड़ी दिक्कत होती है इसको, क्योंकि हमारे यहाँ तो धूप का मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ धूप हो जाती है, तो उसमें इस प्लांट को परेशानी हो सकती है। तो जैसे कि ये जो है एक सकुलेंट प्लांट है, तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। और बताऊँ इसकी पत्तियाँ जो हैं हल्की हरी होती हैं, रोएदार और खुशबूदार होती हैं। और शाखाएँ जो हैं इसकी आप देख सकते हैं हरी है लेकिन थोड़ी कमज़ोर होती हैं, ठीक है। पत्तियों के बोझ से पौधा झुक जाता है, इसलिए जो है इसमें देखिए मैंने डंडी लगाई हुई है, तो वैसे ही आपको जो है सपोर्ट देना पड़ेगा, नहीं तो पौधा जो है गिर सकता है, ठीक है। इसकी जो महक होती है कुछ कुछ तारपीन का तेल से या यूँ बोलूँ मिंट से, ठीक है, इसी तरह से होती है। और इसकी खुशबू लोग जो है पत्तियों की खुशबू जो होती है अजवाइन का बीज होता है ना, उससे मिलती है, तो शायद इसीलिए जो है इसका नाम अजवाइन पत्ता होता है। और पत्ता अजवाइन को जो है किचन का अजवाइन समझने की गलती ना करें, ठीक है। जो किचन की अजवाइन होती है ना, उसको जब आप उगाएंगे तो उससे जो पौधे तैयार होंगे उनकी पत्तियां जो है धनिया से मिलती जुलती रहेंगी। जो धनिया का प्लांट होता है ना, उससे मिलती जुलती पत्तियाँ रहती हैं। आप देखिए यहाँ पर दो केवल जो है जो दो पत्तियां हैं ना, उनसे भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आराम से उग जाता है, ठीक है। और आपको एक चीज़ बताता चलता हूँ कि इसका जो है, जो पत्तियाँ होती हैं ना, पत्तियों से गैस की समस्या में आराम मिलता है। यदि आप इसकी पत्तियों को काले नमक के साथ मिला करके खाइए तो बहुत ज़्यादा जो है पेट की गैस की समस्या में आराम मिलता है। और इसको लगाने के लिए 8 से 12 इंच का पॉट जो है सफिशेंट होता है। और इसको शेड में रखना चाहिए या कम धूप में रखना चाहिए, इससे ये अच्छा चलता है। और हैंगिंग बास्केट में अगर आप इसको लगाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया जो है ये चलता है और बहुत ही खूबसूरत है। और लोग जो है इसको ऑर्गेनो भी बोलते हैं, ऑर्गेनो समझने की गलती करते हैं, इसकी पत्तियों से ऑर्गेनो बनाते हैं, बोले ऑर्गेनो नहीं है, ये अजवाइन लीफ प्लांट है, ऑर्गेनो आपका दूसरा होता है, ठीक है। एज सब्सटीट्यूट ऑफ ऑर्गेनो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप देखिए इसकी पत्तियों को मैं मोड़ूंगा, देखिए कैसे टाइट है। और इनकी पत्तियों को मोड़ करके जब आप मसलेंगे ना, जैसे इसकी पत्तियों में थोड़ा सा ऑयल जैसा होता है, ठीक है। इसकी पत्तियों को जब आप थोड़ा सा ऐसे हाथ से हल्का हल्का आप मसलिए, मसलने के बाद ये देखिए कितना इसके अंदर से जो है पानी निकले। सकुलेंट प्लांट है, अपनी पत्तियों में पानी को रखता है। अब इसकी खुशबू बहुत ही बेहतरीन होती है और इसकी जो है तेल भी आता है, वो जोड़ों के दर्द में बहुत जो है राहत देता है। और आपको ऑर्गेनो दिखाता चलता हूँ। ये देखिए, ये ऑर्गेनो का प्लांट है जिससे रियल ऑर्गेनो बनता है। मैं इसके सीड्स मंगाया हूँ और इसको ग्रो भी करूँगा, तो उसका भी अपडेट आपको दिखाऊंगा कि ऑर्गेनो सीड से कैसे ग्रो करते हैं। तो सारी बातों का कंक्लूज़न ये निकलता है कि ये प्लांट आपके घर में ज़रूर होना चाहिए, या तो आप इसको डेकोरेशन की तरह लगा सकते हैं या मेडिसिनल वैल्यू के लिए लगा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।